हमारे रहते आप बेरोजगार क्यों हैं?
सरकारी नौकरी की सबसे अच्छी तैयारी, सबसे अच्छे अध्यापक, सबसे कम फीस।
हरियाणा का number one coaching centre ICS.
ICS.
नमस्कार, मैं हूँ प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी Sadaknama डॉट कॉम। आज दी Sadaknama डॉट कॉम की चुनाव यात्रा सोनीपत लोकसभा क्षेत्र में है। इस समय मैं सोनीपत में मौजूद हूं और आज जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि हरियाणा में 12 मई को लोकसभा चुनाव होने हैं। हिसार के बाद ये कह सकते हैं कि सोनीपत है वो सबसे हॉट सीट मानी जा रही है हरियाणा की, क्योंकि हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा है, उन, उनको कांग्रेस ने प्रत्याशी बनाया है। इसके अलावा जननायक जनता पार्टी की बात करें तो दिग्विजय सिंह चौटाला है, वो भी यहाँ से प्रत्याशी बनाए गए हैं। मेरे साथ इस समय पूर्व में शिक्षा मंत्री रही झज्जर से विधायक गीता भुक्कल है, हम इनसे चर्चा करते हैं। मैडम, हुड्डा साहब को प्रत्याशी बनाया है कांग्रेस ने, क्या लग रहा है, आ, किस तरह के समीकरण यहाँ बनेंगे?
देखिए, जहाँ तक आप समीकरण की बात कर रहे हैं, आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी चार बार सांसद रह चुके हैं, आ, दो बार वो मुख्यमंत्री रह चुके हैं और सोनीपत सीट मैं समझती हूँ कि उनका गृह क्षेत्र है। आज वो अपने गृह क्षेत्र में आके यहाँ से नामांकन भर रहे हैं और एक तरफा कांग्रेस पार्टी की जीत होने वाली है। और आदरणीय राहुल गांधी जी ने उनको अपना आशीर्वाद देकर यहाँ से विशेष तौर से चुनाव लड़ने के लिए जो बात कही है, सोनीपत में मैं समझती हूँ बारह मई को एक तरफा चुनाव होगा और बहुत बड़ी एक जीत के साथ। वैसे तो हम लोग हरियाणा की जो दस की दस सीटें हैं उस पर हमारे बहुत ही बढ़िया ढंग से प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं। हम दस की दस सीटें जीतेंगे, क्योंकि जो भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा रहा है वो विकास तो कभी रहा नहीं है और भाई से भाई को लड़ाने का और एक अजीब सा माहौल उन्होंने प्रदेश में पैदा किया। तो आज जनता जागरूक है और हम उम्मीद करेंगे आज आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी जो अपना नामांकन यहाँ से दर्ज करेंगे तो सोनीपत में जो है, क्योंकि उनको वो न केवल सोनीपत से अपना नामांकन दर्ज कर रहे हैं बल्कि वो एक कैंपेन कमेटी के भी आ, उसमें स्टार प्रचारक हैं, कोऑर्डिनेशन कमेटी के अध्यक्ष हैं, तो उनकी जिम्मेवारी पूरे के पूरे प्रदेश की है। और सोनीपत की जो हमारे लीडर्स हैं या जनता है वो इतनी जागरूक है, उनको मालूम है कि उनको अपना एक एक कीमती वोट जो है बारह मई को कांग्रेस के हाथ के निशान पर आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी को देना है।
कांग्रेस ने बड़े बड़े दिग्गजों को लोकसभा चुनाव में उतारा है, चाहे दीपेंद्र हुड्डा की बात करें, भूपेंद्र सिंह हुड्डा की बात करें, कुलदीप बिश्नोई के बेटे भव्य बिश्नोई की बात करें और प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर अशोक तंवर की बात करें, तो क्या माना जाए बड़े बड़े दिग्गज जो चुनाव लड़ रहे हैं अपने अपने जो अपने आप को मुख्यमंत्री के दावेदार कई लोग कहते हैं, उनको भी चुनाव मैदान में उतारा गया है, तो क्या माना जाए इसको, क्या क्या मानते हैं आप?
देखिए, कांग्रेस पार्टी में हमारे पास दिग्गजों की बहुत बड़ी एक लंबी लाइन है और टिकट लेने वालों की भी बहुत बड़ी लंबी लाइन है। जो हाईकमान ने फैसला लिया, जिस जिसको आज उन्होंने निर्देश दिए उसी हिसाब से सब लोग मैदान में उतर गए हैं। मैं भारतीय जनता पार्टी के लिए कहना चाहूँगी कि उन्होंने सारे के सारे कैंडिडेट्स जो हैं वो इम्पोर्ट किए हैं, चाहे आपसे सोनीपत के प्रत्याशी रहे हों, चाहे हमारे रोहतक में प्रत्याशी हों, आप देख लें, चाहे महेंद्रगढ़ की प्रत्याशी की बात हो, चाहे गुड़गांव की बात हो, आ, मतलब ज़्यादा भिवानी महेंद्रगढ़ जो है, तो आपने हमारे यहाँ पर तो बड़े बड़े दिग्गज हैं और लंबी लाइन भी है, और दूसरी जगह ये दूसरी पार्टियां जो हैं दूसरी जगह से प्रत्याशी लेकर आ रहे हैं, तो आप समझ लें कि कांग्रेस की किस प्रकार से हवा चल रही है और आने वाला समय कांग्रेस पार्टी का होगा। और जितने भी हमारे कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी नामांकन भर चुके हैं या जो आज भरेंगे, सब लोग साथी मिलकर पूरी मजबूती के साथ जो है कांग्रेस पार्टी का चुनाव हम लोग लड़ेंगे और आने वाला समय जहां हम लोकसभा के चुनाव जीतेंगे, आने वाले समय में विधानसभा के चुनाव के दौरान भी जो है कांग्रेस पार्टी जीत का परचम लहराएगी।
जननायक जनता पार्टी ने दिग्विजय सिंह चौटाला को यहाँ हुड्डा साहब के खिलाफ चुनाव मैदान में उतारा है। उन्होंने जींद में भी उपचुनाव लड़ा था। अजय सिंह चौटाला ने आज सिरसा में कहा है कि रणदीप सिंह सुरजेवाला ने अपना कांटा निकालने के लिए हुड्डा साहब को यहाँ से प्रत्याशी बनवाया है कांग्रेस को लेकर के, तो क्या कहेंगे आप?
देखिए, आदरणीय राहुल गांधी जी ने आदेश दिया हुड्डा साहब को। हुड्डा साहब बहुत वरिष्ठ एक नेता हैं, जैसा पार्टी का आदेश हुआ एक अच्छे नेता की तरह उन्होंने इस बात को मानते हुए यहाँ से चुनाव लड़ने का निर्णय लिया है। जहाँ तक जजपा के प्रत्याशी दिग्विजय चौटाला की बात कही है, ये वही चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी हैं जिन्होंने उनके दादा को कई बार रोहतक लोकसभा में मात दी है। तो जनता सब समझती है, सब समझदार है किसका कितना बड़ा कद है, उनको ये मालूम है आने वाला समय जो है, पहले भी लोकसभा से होता हुआ चंडीगढ़ की कुर्सी मुख्यमंत्री की मिली थी, आज भी फिर से वही समय है, लोकसभा का चुनाव यहाँ से जीतेंगे और सत्ता परिवर्तन जो होगा उसमें आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी जो है एक बहुत बड़ा इसमें उनका रोल रहेगा।
रोहतक और सोनीपत जो लोकसभा क्षेत्र है इसमें दो, दोनों जो सिमिलर है, तो किन मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ा जा रहा है, बड़ा मुद्दा क्या है?
देखिए, बड़ा मुद्दा तो अमन चैन शांति और भाईचारा है और दूसरा मुद्दा है विकास का। आ, विकास जो है, जो डेवलपमेंट जो नेता भारतीय जनता पार्टी के कहते थे, सारा का सारा विकास जो है रोहतक, सोनीपत या झज्जर में हो गया। आज हम उनसे पूछना चाहते हैं कि एक भी एक भी योजना या परियोजना वो बड़ी से बड़ी या छोटी से छोटी भी गिनवा दें कि उन्होंने यहाँ पर कोई भी कार्य किया हो जिसके बलबूते पर वो यहाँ पर वोट मांगेंगे। केवल और केवल बीजेपी के नेता वोट मांग रहे हैं मोदी जी के नाम से, तो मोदी जी की तो हवा देश में खराब हो चुकी है। इसका मतलब यह है कि यहाँ के नेताओं की भी और यहाँ की सरकार तो पूरी तरह से फ्लॉप उनकी रही है। उन्होंने जो माहौल प्रदेश में खराब किया है, हमारे यहाँ पर हिंदू मुस्लिम तो है नहीं, जाट नॉन जाट का झगड़ा, इस तरह से झगड़ा करवाना। जब मैदान में प्रत्याशी आए तो हमसे पूछेंगे आपने किसानों के लिए क्या किया, व्यापारियों के लिए क्या किया, डिमोनेटाइजेशन के दौरान इतने सारे रोजगार हमारे बंद हो गए, युवाओं को आपने रोजगार देने की बात कही थी, दो करोड़ युवाओं को रोजगार देश भर में और दो लाख युवाओं को रोजगार आपने प्रदेश में कहा था। आप देश भर में चार करोड़ से ज्यादा युवाओं के रोजगार आप छीन चुके हैं। प्रदेश में आपने आप ग्रुप डी पे क्या पीठ थपथपा रहे हैं? एक जो डॉक्टर, इंजीनियर, पीएचडी जो है, आप उसको खुश हैं कि वो चपरासी बनाकर वहां पर अपना पानी पिला रहा है? आप योग्यता अनुसार क्यों नहीं उनको नौकरियां दे रहे हैं? तो हमारा जो मुद्दा रहेगा, हमारा मुद्दा रहेगा यहाँ का युवाओं का रोजगार, हरियाणा का विकास, अमन चैन शांति और भाईचारा, किसानों को उनके हितों की लड़ाई और इस तरह के मुद्दे जो है डेवलपमेंट हमारा एजेंडा रहेगा।
अंतिम सवाल, अरविंद शर्मा का एक वीडियो सोशल मीडिया पे खूब वायरल हो रहा है जिसमें वो बसपा के दौरान वो कह रहे थे कि वोट हम दें और जो विकास रोहतक में, और वोट हम दें और साझेदारी रोहतक की, नौकरियां रोहतक की।
देखिए, हमारे कांग्रेस पार्टी का जो मतदाता है रोहतक का, बहुत समझदार है।
वो सारी की सारी वीडियोस देख चुका है। चाहे खट्टर साहब क्या बोलते हैं, क्या अरविंद शर्मा जी बोलते हैं, क्या अमित शाह या क्या मोदी जी बोलते हैं, सारा का सारा भारत सरकार का संगठन और सरकार हमारे भाई दीपेंद्र हुड्डा जी के पीछे पड़े हुए हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत ही ईमानदारी से, सरलता से और बड़े ही शिष्टाचार के साथ उन्होंने जो योजनाएं, परियोजनाएं जो देश भर में कहीं भी नहीं है, रोहतक लोकसभा में वो अपनी मेहनत से लेकर आए हैं। इन्होंने कुछ किया तो है नहीं सिवाय इस तरह का दुष्प्रचार करने के। तो जो वीडियो आई है वो तो लोग देख ही रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि कुछ दिन पहले तो आप रोहतक को कोस रहे हैं और आज आप किस मुंह से वहाँ पर वोट लेने जाएंगे। दूसरा, एक पार्टी में रहे आप, कभी कांग्रेस में, कभी बीजेपी में, कभी शिवसेना में, कभी बसपा में, कभी सोनीपत से, कभी रोहतक से, कभी करनाल से, और सांसद भाई दीपेंद्र हुड्डा जी जो हैं वहीं से ही उन्होंने चुनाव लड़ा और भारी मतों से लोगों ने वहां से जिताया है। लोगों में उनकी आस्था है और पार्टी से ऊपर उठकर भी बहुत से दल के ऐसे व्यक्ति हैं जो कि सांसद भाई दीपेंद्र हुड्डा जी को वोट देंगे। अब तो मुद्दा सबसे गर्म ये है कि हम रोहतक लोकसभा से सांसद भाई दीपेंद्र हुड्डा जी को ज़्यादा वोटों से जिताएंगे कि सोनीपत लोकसभा क्षेत्र की जनता आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी को जिताएगी। इस समय हॉट इशू ये है और बाकी किसी पार्टी का कोई प्रत्याशी जो है मैदान में टिकेगा ही नहीं।
Thank you, thank you very much. ये थी मेरे साथ पूर्व में शिक्षा मंत्री रहे गीता भुक्कल, जिन्होंने कहा कि रोहतक और सोनीपत का सिर्फ और सिर्फ जो एजेंडा है, जो मुद्दा है, वो विकास का है। हमारे साथ आप लगातार बने रहिए, क्योंकि दी Sadaknama डॉट कॉम की चुनाव यात्रा हरियाणा के तमाम सारे लोकसभा क्षेत्रों में जा रही है। वहाँ के क्या समीकरण है, क्या एजेंडा है, मतदाता क्या चाहते हैं, तमाम सारी चर्चाओं पे हम आपको मतदाताओं से रूबरू करवा रहे हैं। हमारे साथ आप लगातार बने रहिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर ये वीडियो आप फेसबुक या ट्विटर पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया।